जी नमस्कार, CREATORSSUPER30 में आपका स्वागत है। आज पार्ट 5 का हम लोग देखेंगे। 4 पार्ट बाइनोमियल देख लिए हैं, यानी अगर आपको बाइनोमियल पूर्ण रूप से सीखना है तो या तो हमको ऐप डाउनलोड कर लीजिए या पीछे वाला 4 भी देख लीजिए। आज पांचवा है और वो है आपका ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट। तो आपको कुछ पहले मैं क्वेश्चन लिख देता हूं और उसका जो है आपका सही इस्तेमाल करना आपको हम सिखाएंगे। छोटे से बड़े तरीके से आपको अच्छे से हो जाएगा। आपका क्वेश्चन है, find the numerical greatest term in the expansion of 2 plus three x का whole power 9 when x is equal to three by two. तो देखिए, अगर इसको बहुत बड़ा तरीका से बनाना है तो आपको मना नहीं किया जा सकता है, लेकिन अगर शॉर्टकट तरीका से आपको बनाना है तो बहुत इजी से हो सकता है। अब इजी से कैसे होगा यह आपको जानने की जरूरत है कि इजी से कैसे होगा। यानी यहां पर r less than equal than formula सीखिएगा, second term by first term mod में, यानी माइनस प्लस का ध्यान नहीं रखना है, और यहां n प्लस वन बाई यहां पर second term by first term और प्लस वन, इससे आर का वैल्यू निकल जाएगा। अब इस क्वेश्चन में हम देखेंगे पीला से कि r less than equal than second term three x है और ये 2 है और x का वैल्यू थ्री बाई टू है, यानी यह नाइन बाई फोर है और नौ व एक दस, यहां nine by four plus one, यहां हल करेंगे तो आपका हो जाएगा nine by four into ten और यहां नौ चार तेरह और चार यहां, चार से चार आपका कट जाएगा, यानी नौ दहिए नब्बे और तेरह, यानी यहां पर तुम्हारे पास जो हो गया ना आर का वैल्यू तेरह छक अठहत्तर यानी बारह और तेरह नौ सत्रह, इससे छोटा चाहिए, यानी आर का वैल्यू 6 हो गया।
अब आर का वैल्यू 6 हो गया तो 9 कॉम्बिनेशन 6 और 2 के पावर 9 में से 6 गया तो 3 और यहां 3 के पावर 6, यहां 9 गुने 8 गुने 7 और 3 गुने 2 गुने 1, 2 के पावर 3, 3 के पावर 6, तो तीन तिहाई नौ, यहाँ चार, बरसत चौरासी गुने 2 के पावर 3, 3 के पावर 6 आपका आंसर हो गया। यानी आपका आंसर निकालने में किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत नहीं और आंसर सहज तरीका से निकल गया। अगली प्रश्न है आपके पास, वह find the numerical and greatest term expansion of 3 minus five x का होल पावर 11 और x के पावर वन बाई फाइव है। तो सबसे पहले r की वैल्यू निकालेंगे और r की वैल्यू निकालना बिल्कुल आया है और r बराबर हम आपको सिखाए हैं less than equal than second term, तो यहां पर फाइव एक्स बाई थ्री का मॉड और ग्यारह प्लस वन और यहां five x by three plus one, x का वैल्यू वन बाई फाइव रखेंगे तो यहां फाइव फाइव कट जाएगा, वन बाई थ्री और ग्यारह एक बारह, यहां भी वन बाई थ्री यानी यहां पर फोर और बाई थ्री, थ्री से थ्री कट गया, यहां पर आया तीन। यहां कंडीशन समझो कह रहा आर का वैल्यू 3 या 3 से छोटा होगा, यानी इक्वल आ गया है तो दो वैल्यू होगा, यानी आर का वैल्यू एक बार 2 लेंगे और आर का वैल्यू एक बार 3 लेंगे। हम 2 लेते हैं तो क्या पाते हैं, ये दूसरी पेन से यहां 11 कॉम्बिनेशन 2, तो यहां पर 3 के पावर 11 में से 2 गया तो 9 और यहां माइनस फाइव के पावर आपका 2। एक आंसर ये होगा। दूसरा आंसर होगा 11 कॉम्बिनेशन 3, यहां पर 3 के पावर 8 माइनस फाइव के पावर 3, ये आपके दो आंसर होंगे।
यानी आप तुम्हारे पास कह रहा है कि अगली पड़ाव में कि यहां पर कोफिशिएंट की अगर हम बात करें, अगर न्यूमेरिकल कोफिशिएंट की बात करें तो आपके हो गए। अब हम बात करते हैं ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट का। अगर हम ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट की बात करें, जैसे यहां पर देखो a प्लस बी का होल क्यूब है, पहला ए क्यू आया three A square B, three A B square B cube, यानी कोफिशिएंट आया तीन तीन एक, यानी ए बड़ा है और ए बड़ा है। अगला तुम्हारे पास ए प्लस बी का होल पावर फोर आता है, यहां एक चार छह चार एक ग्रेटेस्ट ही आता है। यानी ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट की बात करोगे तो बहुत ही आसान, ए प्लस बी के पावर एन, यानी इस एन पर निर्भर करेगा, किस पर करेगा? एन पे। अब यहां एन अगर इवेन नंबर होगा तो इसका greatest coefficient n combination n by two होगा, और यही n belong to odd number होगा तो greatest coefficient n combination n minus one by two या n combination n plus one by two होगा। यह बात आप लोग समझे या नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए होंगे। तो अब ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट में आपको कोई एक क्वेश्चन आईआईटी का है, पहले पूछता था जब सब्जेक्टिव पूछता था, so that the greatest term the expansion, यहां पर वन प्लस एक्स के whole power two n as also the greatest coefficient x lies between, x का वैल्यू कहां से कहां तक लाइज करेगा? तो यहां पर तुम्हारे पास एकदम सिंपल सी लॉजिक लगाओगे, n बटे n प्लस वन से बड़ा होना चाहिए और छोटा होना चाहिए n plus one by n से, यानी x की वैल्यू कहां से कहां तक होना चाहिए, यह बात आपका क्लियर हो गया। अब बात रहा इसकी मिडिल टर्म की बात करेंगे तो मिडिल टर्म की बात आपको निकालने आ गया। यानी आपको ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट की अगर हम बात करें तो अच्छे से आपको निकालने आ गया है, इसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं है। अगर दिक्कत किसी सज्जन का है तो बोला जा सकता है, तो यहां पर जवाब होगा कि सर दिक्कत ही नहीं हुआ। अब यहां पर कोफिशिएंट की सम की बात करोगे तो अगर कोफिशिएंट की सम में हम आपको पहला मेरा वीडियो इसका पार्ट वन का देखिए, इसमें हमने बताया है कि जितना टर्म रहेगा उतने पर उसकी पावर होगा। यानी आपको यहां पर क्वेश्चन दिया हुआ है one plus x minus three x, three x square का होल पावर इक्कीस सौ तिरसठ है, यानी इसका वैल्यू आपका निकालना है। तो यहां पर तुमको देखना है कि इसकी वैल्यू क्या होगा। तो यहां पर सिंपल है, x का वैल्यू आप वन रख दो, यानी x का वैल्यू अगर वन रखते हो तो यहां one plus one minus three और यहां इक्कीस सौ, यहां तिरसठ है, यानी माइनस वन के पावर इक्कीस सौ तिरसठ बराबर क्या हो जाएगा, माइनस वन। समझ में बात आई कि नहीं आई? अगला क्वेश्चन है जो तुमको जानना है, तो यहां पर कोई भी क्वेश्चन का जवाब बहुत अच्छे ढंग से आप देते चले जाएंगे। यहां पर कोई तरह का दिक्कत किसी स्टूडेंट को होने वाला नहीं है, क्योंकि होने की कोई बात ही नहीं बनता है, आराम से होते चला जाएगा। तो यानी यहां पर ग्रेटेस्ट वाली बात आपका क्लियर हो गया। तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहें।